हेलो फ्रेंड्स, तो आज का ये वीडियो एक डिमांडिंग वीडियो, तो मेरे पास कमेंट आए थे, उन्होंने मुझसे बोला था कि सर आप SinuS के बारे में बताइए और इसके Treatment के बारे में बताइए। तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो चलिए फिर आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो Sinusitis को समझने से पहले हमें SinuS के बारे में थोड़ा सा जान लेना चाहिए। तो जैसे कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे इमेज दिख रही है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे आपको कुछ स्पेसिंग दिख रही है, तो इसके थ्रू ये इसी को हम यहाँ पे जो SinuS बोलते हैं। तो SinuS होता है जो हमारी बॉडी के म्यूकस को बाहर निकालने में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो जो म्यूकस है वो एक तरह का बेस मटेरियल होता है जो कि हमारी बॉडी से बाहर निकलना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वैसे तो SinuS के अंदर एयर फील्ड होती है, अगर किसी भी कारणवश अगर यहाँ पे फ्लड जमा हो जाता है तो उस कंडीशन में बैक्टीरिया वायरस की ग्रोथ यहाँ पे पॉसिबल हो जाती है और उसी कंडीशन को हम यहाँ पे Sinusitis बोलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा घातक भी हो सकती है अगर इसका Treatment नहीं किया गया। तो हम सिंपल सी भाषा में अगर कहें तो Sinusitis क्या होता है कि हमारे SinuS वाले पार्ट में स्वेलिंग आ जाना, उसको हम Sinusitis बोलते हैं। और ये कभी-कभी ब्लॉक हो जाती है, इसके कारण बस यहाँ पे जो फ्लड जमा हो जाता है। तो वैसे तो ये हमारी बॉडी से म्यूकस निकलना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और अगर म्यूकस नहीं निकलता है तो उस कंडीशन में आपके सर में दर्द, आपको लंबे समय तक जुकाम होना, ऐसे कुछ सिम्टम देखने को मिल सकते हैं। और जो Sinusitis कंडीशन वो खासकर कॉमन कोल्ड के कारण और अगर आपकी बॉडी में एलर्जी हो रही है उसके कारण हो सकती है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं आखिरकार इसके Causes क्या-क्या होते हैं, इसके कारण क्या-क्या होते हैं जिसकी वजह से Sinusitis वाली कंडीशन अकर हो जाती है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला रीज़न है वो हमारा कॉमन कोल्ड। अगर आपको साधारण सा जुकाम हो जाता है जो कि काफ़ी लंबे समय से होता आ रहा है, 10-15 दिन से आ, होता हुआ आ रहा है, तो उस कंडीशन में हो सकता है आपको ये वाली कंडीशन जिसको हम Sinusitis बोलते हैं। नेक्स्ट है वो हमारा नसल एलर्जी। अगर आपके नाक में किसी प्रकार की एलर्जी रिएक्शन शो हो रही है तो उस कंडीशन में आपको Sinusitis जैसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। फिर जो नेक्स्ट हमारा सीजनल एलर्जी जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉज है। तो यहाँ पे जो सीजनल है, अगर आपको हर सीजन, जैसे कि आपको सर्दियों में एलर्जी होती है जो कि आपको काफ़ी समय से होती हुई आ रही है, जो कि सीजन वाइज होती है, अगर आपको गर्मियों में होती है, आपको मतलब कुछ ऐसे पर्टिकुलर पेशेंट मैंने देखे जिनको सर्दियों में एलर्जी होती है, किसी को गर्मियों में एलर्जी होती है, तो ये भी एक रीज़न होता है Sinusitis का। तो नेक्स्ट है वो हमारा वीक इम्यून सिस्टम। कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जिनका जो इम्यून सिस्टम है वो डिजीज़ के अगेंस्ट लड़ नहीं पाता है, तो उस कंडीशन में आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। फिर नेक्स्ट हमारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारी SinuS होती है उसमें फ्लड जमा हो जाता है, तो अगर कहीं पर भी फ्लड जमा हो जाता है तो उस कंडीशन वहाँ पर बैक्टीरिया और वायरस की ग्रोथ पॉसिबल हो जाती है, तो वही यहाँ पे कॉज कर देती है आपकी Sinusitis वाली प्रॉब्लम। फिर जो नेक्स्ट है हमारा वायरल इन्फेक्शन जो कि इसी से रिलेटेड है, बैक्टीरिया वायरस दोनों तरह से ग्रोथ कर जाते हैं, तो उसके वजह से भी यहाँ पे आपको Sinusitis वाली प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। आखिरकार क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं जो पेशेंट में लक्षण होते हैं वो हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। पहला जो सिम्टम वो हमारा नसल डिस्चार्ज, आपकी जो नाक बहेगी तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जो कि एक एलर्जी के कारण ही होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट हमारा फेशियल प्रेशर, आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, आपको ऐसा फील होगा और आपके सर में, आपकी आँख में, आपके नाक में काफ़ी ज़्यादा पेन हो सकता है। फिर जो नेक्स्ट हमारा बैड ब्रीथ, आपको सांस लेने में दिक्कत होगी क्योंकि ये हमारे नाक से रिलेटेड है, तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम्स होता है। फिर नेक्स्ट हमारा कफिंग, आपको कफिंग हो सकती है। नेक्स्ट वो हमारा टायर्डनेस, आपको टायर्डनेस ही फील होगी, आपकी बॉडी पूरी तरह से वीक हो सकती है और आपका इम्यून सिस्टम वो भी साथ में वीक हो जाता है। फिर जो नेक्स्ट है वो हमारा फीवर, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉमन सिम्टम है, जो कि हर प्रकार की बीमारी में देखा जा सकता है। आपकी बॉडी में किसी प्रकार की वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन में आपको बुखार सबसे पहले आता है, तो ये भी एक तरह का सिम्टम होता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके डायग्नोस टेस्ट के बारे में। आखिरकार जो डॉक्टर हैं वो कैसे डायग्नोस करते हैं कि इस बंदे को Sinusitis वाली प्रॉब्लम है। तो सबसे पहला जो टेस्ट है वो है हमारा फिजिकल एग्जामिनेशन। जब आप किसी भी डॉक्टर के पास जाएंगे तो उस कंडीशन में डॉक्टर आपसे कुछ क्वेश्चन पुटअप करेंगे, आपकी जो मेडिकल हिस्ट्री है वो पूरी ली जाएगी, तो उस कंडीशन में आपका फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है। फिर जो नेक्स्ट टेस्ट है वो हमारा इंडोस्कोपी। इसमें आपको क्या होता है कि एक लाइटनिंग होती है जो आपकी नाक में डाल दी जाती है, तो उसके थ्रू देखा जाता है कि आपकी जो स्पेसिंग है वो कहीं फ्लड से फिल्ड तो नहीं हो गई है, तो इसके थ्रू भी इजीली आइडेंटिफाई किया जाता है, जो कि एक तरह का ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, तो इसके थ्रू डॉक्टर इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो अब जो थर्ड नंबर का आता है वो हमारा सीटी स्कैन, जो कि काफ़ी ज़्यादा रेयर केसेस में किया जाता है, तो डॉक्टर इसके थ्रू भी इजीली आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके Treatment के बारे में। वैसे तो कुछ एंटीबायोटिक यूज़ की जाती हैं और कुछ सिम्टम्स के बेसिस पे भी Treatment प्रोवाइड कराया जाता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने Treatment के बारे में। अगर Sinusitis वाली प्रॉब्लम में क्या Treatment दिया जाता है, तो सबसे पहले टैबलेट है वो हमारी एंटीबायोटिक टैबलेट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टैबलेट होती हैं, तो ये टैबलेट भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ में लाई जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर टैबलेट है वो हमारी अमोक्सिसिलिन, जो कि मॉक्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। अगर आपको स्टार्टिंग सिम्टम है तो उस कंडीशन में आप मॉक्स का यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको मॉक्स से रिलीफ नहीं मिल रहा है तो उस कंडीशन में आप Moxikind CV 625 का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको अमोक्सिसिलिन भी मिल जाता है और इसके अंदर आपको पोटेशियम क्लैवुलनेट मिल जाता है, जो कि इनकी एक्टिविटी को इंक्रीज करने में काफ़ी अच्छा काम करता है। लेकिन आपको इन दोनों में से एक ही यूज़ करना, आप चाहें तो मॉक्स का यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप मॉक्सिकाइंड का यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम बात करें इसकी डोजेस की, तो आपको ये सुबह शाम लेनी होती है और अकॉर्डिंग टू पेशेंट की कंडीशन पे, वेट पे और उसके अकॉर्डिंग भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था एलर्जिक रिएक्शन के कारण भी यहाँ पे जो Sinusitis वाली प्रॉब्लम हो सकती है, तो यहाँ पे कुछ एलर्जिक रिएक्शन को रोकने के लिए कुछ एंटी एलर्जिक ड्रग भी यूज़ की जाती हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल ड्रग है वो हमारी लिवोसिट्रिजिन, जो कि लिवोरिड के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, जो सिप्ला कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, जो कि काफ़ी अच्छी टैबलेट है।
और अगर आपको इससे रिलीफ नहीं मिलता है तो उस कंडीशन में डॉक्टर एलेग्रा टैबलेट का काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो साल्ट है फेक्सोफेडिन, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साल्ट है, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम बात करें इसकी डोजेस की तो आपको ये टैबलेट सुबह शाम दिन में दो बार लेनी होती है। अगर पेशेंट को सीवियर कंडीशन नहीं है तो उस कंडीशन में आप दिन में एक बार ले सकते हैं। तो अब जो नेक्स्ट टैबलेट आती है वो हमारी Zerodol SP, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर टैबलेट है। तो इस कंडीशन में होता क्या कि पेशेंट को पेन काफ़ी ज़्यादा होता है और वो खाने पीने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। और अगर मैं बात करूँ Zerodol SP मैंने क्यों सेलेक्ट करी है, क्योंकि इसके पीछे काफ़ी ज़्यादा बड़ा रीज़न है। तो इसके अंदर आपको एसिक्लोफेनिक मिल जाता है, सेरोपेप्टिडेज मिल जाता है और पैरासीटामोल, जो कि तीनों काफ़ी ज़्यादा सक्सेस साल्ट हैं जो आपकी स्वेलिंग और पेन में काफ़ी अच्छा काम करते हैं। आप चाहें तो कोई अदर ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा सीवियर कंडीशन नहीं है तो आप कोई भी डाइक्लोफेनिक साल्ट का यूज़ कर सकते हैं। और आपको ये टैबलेट दिन में दो बार लेनी होती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टैबलेट है। अब जो नेक्स्ट है वो हमारी कुछ एडिशनल ड्रग जो कि इन टैबलेट के साथ दी जाती हैं, क्योंकि ये कुछ ऐसी टैबलेट है जो कि पेशेंट के पेट में जलन कर सकती हैं। तो उस कंडीशन में आप चाहें तो एसिलॉक डेढ़ सौ का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको Ranitidine जैसा साल्ट मिल जाता है। और अगर आप चाहें तो Pantoprazole साल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको खाली पेट लेनी होती है। तो अब जो नेक्स्ट है वो हमारी नजल ड्रॉप, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल ड्रॉप है, जो कि ऑट्रोविन ऑक्स के नाम से काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो ड्रॉप है जो कि अलग तरह की डोज में आती है, ये बच्चों के लिए भी आती है और बड़ों के लिए भी आती है। तो आपको जरूरत के अकॉर्डिंग इसको लेना, जो कि एक तरह की ओटीसी ड्रॉप है, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, जो कि आपके नसल कंजेशन में अगर आपकी नाक बह रही है तो उस कंडीशन में इसका काफ़ी यूज़ किया जाता है। और ये आपकी इस कंडीशन में Sinusitis वाली कंडीशन में ये काफ़ी यूजफुल होती है। और अगर हम बात करें कुछ ऐसे इंजेक्टेबल एंटीबायोटिक के बारे में जो कि आपको प्रिस्क्राइब की जाती हैं, तो जो सबसे पहले है वो हमारी टैक्सिम के नाम से, जिसके अंदर आपको सिफोटैक्सिम जैसा साल्ट मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो आप चाहें तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और जो नेक्स्ट साल्ट है वो हमारा सेफ्ट्राइक्सोन। तो ये दोनों है जो कि एंटीबैक्टीरियल साल्ट हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साल्ट हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाते हैं और काफ़ी सारे पेशेंट को डॉक्टर प्रिस्क्राइब भी करते हैं। तो आप चाहें तो इनमें से टैक्सिम का यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो मोनोसेफ का यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों काफ़ी अच्छे ब्रांड के हैं और काफ़ी ज़्यादा सक्सेस साल्ट भी हैं। तो ये थे कुछ मेडिसिन जो कि मैंने आपको बताई जो कि आपको Sinusitis वाली कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे न्यू अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया ये आपकी अपनी फार्मेसी है, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं। और आपको हमेशा एक बात याद रखनी है कि आपको कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर के एडवाइस के यूज़ नहीं करनी है।